Hello friends, welcome to my channel. Friends, आजकल कई महिलाओं या कई लड़कियों को देखा गया है कि पीरियड आने के पहले दिन और पीरियड जाने वाले जो दिन होता है उसमें ब्लैक और ब्राउन कलर की ब्लीडिंग देखी गई है। तो इसका कारण क्या है, इसका इलाज क्या है और क्या ये खतरनाक बीमारी है, तो आज आपको इस वीडियो में सब कुछ बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले इसका कारण जान लेते हैं। इसका कारण है, अगर आपके पिछले महीने की जो ब्लीडिंग है यूट्रस में रुकी हुई है तो वो जो रुकी हुई ब्लीडिंग होती है वो काली पड़ना शुरू हो जाती है और आपके अगले महीने में निकलती है, जो आपका पहला दिन होता है पीरियड का। अब जाने के टाइम पे क्यों काली और ब्राउन कलर की ब्लीडिंग होती है, यानी कि जो आपका पीरियड का लास्ट डे होता है तब आपको काली या ब्राउन कलर की ब्लीडिंग क्यों होती है। काली या ब्राउन कलर की ब्लीडिंग इसलिए हो जाती है, अगर आपकी ब्लीडिंग ऑक्सीजन के रिएक्ट में आ गई है तो वो काली या ब्राउन पड़ जाती है और ये बहुत ज़्यादा नॉर्मल है, इससे कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, ना ही ये कोई बीमारी है। अगर आपको पीरियड्स के पाँच छः दिन कंटिन्यू काली या ब्राउन कलर की ब्लीडिंग हो रही है तो आप इस उपाय को जरूर करें। एक बार में ही आपको फर्क दिखना चालू हो जाएगा। जो आपकी काली या ब्राउन कलर की ब्लीडिंग है वो बिल्कुल ठीक हो रही है और जो नॉर्मल ब्लीडिंग है आपको वही होगी। तो जान लेते हैं इस उपाय के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिया है अजवाइन, जो कि आपको किचन में मिल जाएगा। अब आपको इसका उपाय किस तरीके से करना है, आपको एक से डेढ़ चम्मच एक ग्लास पानी में एक चम्मच अजवाइन डाल करके अच्छे से उबालना है, कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। इतना उबालें कि जो आपके पानी का कलर है बिल्कुल डार्क येलो ना आ जाए, ठीक है। जब आपके पानी का कलर बिल्कुल बदल जाए, फ्लेम को कर दीजिए बंद और उस पानी को ठंडा कर लीजिए। अब इस पानी का करना क्या है, इस पानी का आपको अपने पीरियड्स के टाइम पे अपने प्राइवेट पार्ट को वॉश करना है, ठीक है। इस पानी को छान करके आपको वॉश करना है अपने प्राइवेट पार्ट पे पीरियड्स के टाइम पे, ठीक है। जब आपके पीरियड्स चल रहे हैं तो उस टाइम पे ये पानी बनाइए और इस पानी को अपने प्राइवेट पार्ट्स पे वॉश करिए। इससे जो भी इन्फेक्शन हो गए, जो भी बैक्टीरिया होगा वो चला जाएगा और आपके जो भी काली या ब्राउन कलर की ब्लीडिंग आती है वो धीरे धीरे सही होने लगेगी और आपको प्रॉपर रेड और जो थोड़ा सा रेड से डार्क मैरून कलर की ब्लीडिंग आती है वही प्रॉपर होगी। तो इस उपाय को जरूर करके देखें, एक बार के पीरियड में ही आपको फर्क देखना चालू हो जाएगा। इस पानी को बना करके रख लें पीरियड्स के दौरान और जब भी बाथरूम जाएं अपने पीरियड्स के दौरान तो इस पानी से अपने प्राइवेट पार्ट को अच्छे से वॉश करें, साफ करें। तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपको ये उपाय करना है। सो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरी रेमेडी अच्छी लगी होगी। अगर आप ऐसे ही वीडियो चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, thank you.